आप सबने सुनाओगा बच्पन में अपने अपने घरों में सुनते हूँ बात सही है तो हाथ दीचे रखना दालिया मत बजाना लेकिन अगर बात सकते है तो एकभार दो लो हाथ की पुल जोड दालियों के साथ मिल के बोलेगा जिस भजन में नाम का नाम नहों उस भजन को गाना ना चाहिए बेटा कितना भी प्यारा हो उस सपे पिठाना ना चाहिए बेटा कितना भी प्यारा हो उस सपे पिठाना ना चाहिए बेटी कितनी भी प्यारी हो उसे खर खर को माना ना चाहिए जिस भजन में नाम का नाम ना उस भजन को गाना चाहिए जिस समय ये भजन लिखा गया था मुझे नहीं बता कि लिखने वाले ने क्या सोच के लिखा मेरा ये माना है कि जो हमारे पूरवजों ने कहा है वो बहुत सोच समझ के तोल मोल के कहा है लेकिन जैसे जैसे समय बदलता है लोगों की सोच बदलती है लोगों की नियन बदलती है उस समय क्या था घालो आज के परिवेश में इस लाइन से थोड़ा सा इतिफाक नहीं रखियो मैं हला कि लिखा है तो कुछ न को सोच के लिखा हो भाई कितना भी पेरी हो उसे राज छुपाना ना चाहिए पत्नी कितनी भी प्यारी हो पत्नी कितनी प्यारी हो उसे ठेदे बताना चाहिए जिस भज़न मेरा में का नाम नहो उस भज़न को कहा ना चड़े आईए एक बड़ मिलके इन तालियों की सेवा सब के साथ गोड़ार एक दो दी चाहिए पत्नी कितना चाहिए हात की तंगी ना कोई संगी की हात की तंगी ले लोख बड़ सभी पज़न की संगत्ति हरी ओ एक दभू मने बसी ओ दे संगत्ति हरी ओ एक दभू मने बसी ओ दे किसको किसको आता ही है भजन अभी थोड़ी दिर पहले काम दियाता अप लोगों को बताओ दस मिनट विडिए भूल गया अप लोगों का कुनी मार ने थी ना बजन खाने के लिए हाथ फोड़ी बहुत आगे पीछी की भी कुनी मरवा दी जबी प्रेमियों से विंदी है कि जितना हो सके थोड़ा थोड़ा आगे सब्सक्राइब ताकि और भी जो प्रेमियों करने को अब फूदा है कि आज जो में दूदा थूदा है कि आ कर दो गई करता है जीवन जीने का सबसे खुशाल मूल मंत्र आपको बताओं जो जो चाहते हैं कि उनके जीवन में अंत समय तक खुश्या रहे हैं उसका मूल मंत्र बताओं पाताओं कुछ कुरना हर तेल तरा बार माला पेड़ने की जरूरत नहीं हर तिस बार किसी को याद करनी की जरूरत नहीं स्प्रक्रेंश एक छीज अगर आपनि हम आगे कहने जारी और यह करती ना दुनिया के सारी देविश देवत्ताओं वास आपके घर में होगा पुछो क्या? जिस भजन मेरा आम का ना ना चाहिए जिस भजन मेरा आम का ना चाहिए जिस भजन मेरा आम का ना चाहिए